चलिए फ्रेंड्स, आज गुडी पाडवा स्पेशल रेसिपी में बनाते हैं हम लोग puran poli. ये महाराष्ट्र की बहुत ही फेमस मिठाई है और ये बहुत अच्छी लगती है और ज़रूर बनाइएगा इसको। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो इसके लिए मैं चना का दाल ली हूँ। वन कप है ये, 200 ग्राम ग्राम में 200 ग्राम है। तो चलिए फिर इसको धो लेते हैं अच्छे से दो तीन पानी से। दाल को फ्रेंड्स अच्छे से धोइएगा और ये देखिए हमारा धुल गया है दाल। तो फिर चलिए इसको प्रेशर कुकर में डाल देते हैं, क्योंकि हम लोग प्रेशर के कुकर में इसको उबालेंगे। तो एक कप दाल है ना, तो इसमें हम लोग तीन कप पानी डालेंगे। तो चलिए फिर हम लोग इसको गैस पे चढ़ाते हैं और एक विसिल हम लोग तेज़ आंच पे इसको लगाएंगे और फ्रेंड्स उसके बाद धीमे आंच करके पंद्रह मिनट तक इसको पकाएंगे। तो ये दाल पक के अच्छे तरीके से तैयार हो जाता है। और जब कुकर ठंडा हो जाएगा ना, तब हम लोग इसको खोलेंगे। देखिए कुकर ठंडा हो जाए तभी खोलिएगा। एक विसिल तेज़ आंच पे लगाना है और पंद्रह मिनट पकाना है। तो देखिए हम लोग जब दाल को इस तरह से उंगली से ऐसे प्रेस करते हैं ना, तो ये देखिए ऐसे मसल जाता है। तो फ्रेंड्स ये गर्म है, इसलिए ध्यान रख के ही दाल को छुइएगा। तो चलिए फिर हम लोग एक बाउल ले लेते हैं, उसमें एक छन्नी रख करके ये दाल का पूरा पानी निकाल लेते हैं और इसको दाल को हम लोग ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो देखिए हमारा दाल ठंडा हो गया है। तो ये रहा पानी। तो फ्रेंड्स इस पानी से आप आटा गूंद सकते हैं। और चलिए फिर इसको हम लोग एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये हमारे पूरन के लिए हमारा उबला हुआ चना का दाल है जो एक कप था। और चीनी यहाँ पे हम लोग 300 ग्राम लेंगे। 200 ग्राम दाल तो 300 ग्राम चीनी और पाँच से छः छोटी इलायची है, हरी इलायची भी बोल सकते हैं। और नटमेग जायफल है वो एक है, लेकिन हम लोग हाफ यूज करेंगे। और केसर है, केसर हम लोग सात से आठ लेंगे। और घी है हाफ कप। तो ये हमारे पूरन के लिए है। तो चलिए फिर एक मिक्सर ग्राइंडर लेते हैं और जो हमारा 300 ग्राम चीनी था ना, उसमें से 150 ग्राम चीनी यानी कि आधी चीनी मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेते हैं। और जो हमारा पाँच से छः इलायची था उसको चीनी के साथ डाल के अच्छे तरीके से बारीक सा पीस लेते हैं। चीनी के साथ पीसने से ना फ्रेंड्स इलायची बहुत बारीक पीस जाती है, इसीलिए आप इसी समय पीस लीजिएगा। अब चलिए जो हमारा उबला हुआ चना का दाल था ना, जो ठंडा हो गया था, उसको इसी चीनी के मिक्स, चीनी और इलायची के मिक्सर में हम लोग डाल करके पीस देंगे। बारीक एकदम स्मूथ सा पेस्ट देखिए बन जाएगा। तो इसको अच्छे तरीके से पीस लीजिएगा। देखिए ऐसे, ये देखिए।
तो चलिए फिर एक पैन गरम करते हैं और उसमें हम लोग एक वन टेबल स्पून घी डालते हैं। जो हम लोग का हाफ कप घी था ना, उसी में से हम लोग घी यूज़ करेंगे। तो इसमें हम लोग वन टेबल स्पून घी डालकर अच्छे तरीके से पैन में फैला देंगे। और फिर जो हमारा मिक्सचर था ना, चने दाल का, चीनी का और इलायची का, उसको हम लोग पैन में डाल देंगे। और फ्रेंड्स इस समय आँच को बिल्कुल लो कर लीजिएगा, फ्लेम को, और इसको धीमे आँच पे ही पकाएंगे और चलाते रहिएगा क्योंकि ये नीचे से चिपकता है। और जो हमारा आधा चीनी बचा हुआ था ना, डेढ़ सौ ग्राम, हम लोग अभी डाल देंगे। और देखिए इसको हम लोग पकाएंगे अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स इसको लो फ्लेम पे ही पकाइएगा चलाते हुए। ये देखिए इस तरह से। तो ये चिपकता है, बर्तन पकड़ता है, इसलिए इसको चलाते रहिएगा और फ्लेम को धीमा रखिएगा। और देखिए इस तरह से जब ये कढ़ाई जैसे देख रहे हैं छोड़ने लगा ना हल्का, तब इसमें हम लोग जो केसर था ना उसको दूध में भिगो के रख देंगे और उसको हम लोग अभी डाल देंगे केसर को। और केसर के धागों को डाल करके हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इस टाइम पे हम लोग टू टेबल स्पून इसमें घी डालेंगे। फ्रेंड्स आप घी कम और बेसी अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं, तो टू टेबल स्पून की जगह आप कम भी डाल सकते हैं घी। घी डालना इसमें ज़रूरी होता है क्योंकि ये घी से ही बनता है, इसका जो फ्लेवर आता है ना वो घी से ही बनता है, इसलिए कम भी डालें पर डालें। तो चलिए फिर हम लोग टेस्ट कर लेते हैं कि ये पका है कि नहीं। तो ठंडा पानी हाथ में अच्छे से लगाइएगा क्योंकि गर्म है मिश्रण, और ऐसे गोला बनाएंगे ना तो ये बहुत अच्छा गोला बन जाता है और हाथ में चिपकता नहीं है, मतलब आपका मिश्रण तैयार है पूरन का। तो चलिए फिर इसको आँच से उतार लेते हैं और इसको हम लोग ठंडा करते हैं। देखिए ये कढ़ाई खुद छोड़ने लगता है जब पक जाता है। तो चलिए इसको ठंडा कर लेते हैं। तो जब तक हमारा पूरन ठंडा हो रहा है हम लोग चलिए आटा लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैं ये gehu ke aate se बना रही हूँ, ऐसे ये मैदे से बनता है। तो मैं यहाँ पर ढाई कप गेहूं का आटा ली हूँ, आप मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं gehu ke aate se बना रही हूँ। और इसमें हम लोग हाफ टी स्पून नमक भी डाल देंगे। और जो हम लोग का हाफ कप घी था ना उसमें से टू टेबल स्पून घी हम लोग इसमें डालेंगे। फ्रेंड्स अगर आपको कम करना होगा तो वन टेबल स्पून घी इसमें कर दीजिएगा। और इसको हम लोग अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं, घी को, नमक को और आटे को। और चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक बहुत अच्छा सा स्मूथ सा डो तैयार कर लेते हैं। कड़ा कड़क डो मत बनाइएगा, थोड़ा सॉफ्ट ही बनाइएगा, क्योंकि डो सॉफ्ट रहेगा तो puran poli बहुत अच्छा बनता है और पतला पतला बनता है। तो देखिए हमारा ये सॉफ्ट सा आटा तैयार हो गया। अब इसमें थोड़ा सा हथेली पे घी लगा के आटे के ऊपर लगा देंगे ताकि ये सूखे नहीं, और इसको दस मिनट के लिए हम लोग रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे।
तो चलिए ये हमारा पूरन अब ठंडा हो गया है, देखिए। तो इसको एक अलग बर्तन में हम लोग निकाल लेते हैं। निकालने के पहले फ्रेंड्स इसमें जो हमारा नटमेग था ना, ये एक है लेकिन आधा ही कद्दूकस करके इसके ऊपर डालिएगा। और अगर आपके पास इलायची का पाउडर होगा ना तो आप इसी टाइम पे मिलाइएगा, चीनी में उस टाइम मत पीसिएगा। तो चलिए फिर इसको हम लोग बर्तन में निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसकी चलिए अब हम लोग लोइयाँ बना लेते हैं गोल गोल, नींबू से थोड़े बड़े आकार की बनाएंगे हम लोग। ये देखिए गोल गोल। तो मैं पूरे की अभी नहीं बनाऊंगी, मैं छः ही अभी बनाऊंगी, बनाकर दिखाऊंगी। और फ्रेंड्स इसको, इस पूरन के मिश्रण को आप फ्रिज में पंद्रह से बीस दिन आराम से रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो नींबू से थोड़े बड़े आकार का बनाइएगा। देखिए ये इस तरीके से। तो मैं अभी रफली ही गोल गोल बना ली हूँ। तो चलिए फिर हमारा जो आटा रेस्ट कर रहा था उसको लेकर आ जाते हैं, क्योंकि उसका रेस्ट हो चुका है। तो अभी चलिए इसका भी हम लोग, जितनी बड़ी हम लोग पूरन की गोलियां बनाए थे ना, लोइयां बनाए थे पूरन की, उससे थोड़ी छोटी ही लोइयां हम लोग आटे की बनाएंगे। ये जितनी भी लोइयां हैं ना, इसमें से हम लोग और थोड़ी छोटी छोटी लोइयां करेंगे। पूरन की लोई से थोड़ा छोटा लोई हम लोग बनाएंगे आटे की, ठीक है। तो चलिए फिर हम लोग ये देखिए आटे को फैला करके इसमें बीच में पूरन की लोई को डाल करके इसको अच्छे तरीके से इसका देखिए रोटी की तरह बेल लेते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत बड़े साइज का तो मैं नहीं बनाई हूँ, ये देखिए इस साइज का ये बारह से पंद्रह पूरन बनके तैयार हो जाता है। जितना मिश्रण मैं बताई हूँ आपको, जितना भी माप, उसमें पंद्रह, बारह से पंद्रह बन जाता है। और ऐसे पतली पतली बेल लीजिए, सारे पूरन हम लोग puran poli बेल लेते हैं। तो चलिए फिर अब इसको सेक लेते हैं तवे पे। तो चलिए हमारा जब तवा गरम हो जाए ना, तो आप उसमें वन टीस्पून तेल, घी डाल दीजिए पहले, तेल नहीं घी। तो फ्रेंड्स ये घी में ही बनता है तो आप कम कर सकते हैं अगर आपको घी नहीं खाना है, पर बनाइएगा घी में ही। तो इस तरह से देखिए हम लोग डाल देंगे और इस, इस पे हम इसको हम लोग पलट के उलट के अच्छे से पका लेंगे। देखिए इस तरीके से। तो आप चाहें तो सादे तवे पे भी सेक के ऊपर से लास्ट में घी लगा सकते हैं, पर ये घी से ही बनता है। तो बनाइए और एक ही खाइए, ये बहुत अच्छा लगता है। तो इसको, इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाइए एक बार मेरे तरीके से। तो मैं इसको gehu ke aate se बनाई हूँ, आप मैदे से भी बना सकते हैं, पर टेस्ट में कोई अंतर नहीं आता है फ्रेंड्स। gehu ke aate se भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो इस तरह से हम लोग बहुत अच्छे तरीके से सेक लेंगे puran poli को, ये देखिए इस तरीके से।
तो हम अपनी सारी पूरन पोलियाँ इस तरह से सेक लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगती है ना तो कमेंट प्लीज़ आप कीजिएगा और मेरी रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। और मैं जिस तरह से बनाती हूँ उस तरह से आपको समझाई हूँ, इसमें बहुत कोशिश की हूँ समझाने का। तो फिर भी अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन रहेगा तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन ज़रूर पूछिएगा। और ये देखिए हमारा सब तैयार है पुरन पोली। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा रेसिपी आपको थोड़ा भी अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए और खाइए पीजिए, खुश रहिए। Thank you.